नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग थार्नडाइक के प्रयास और त्रुटि के सिद्धांत के बारे में पढ़ेंगे। अगर आप थार्नडाइक के सीखने के नियम को पढ़ना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी, उस लिंक को खोल करके थार्नडाइक के सीखने के नियम को पढ़ सकते हैं। आपको बता दें कि अगर आप यूपी TET, CTET या किसी भी TET की तैयारी कर रहे हों या शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही मज़ेदार वीडियो, आपके लिए पढ़ने वाली वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए बिना वक्त गवाए प्रयास और त्रुटि का सिद्धांत शुरू करते हैं। थार्नडाइक का प्रयास और त्रुटि का सिद्धांत। थार्नडाइक महोदय ने संबंधवाद के सिद्धांत में सीखने के क्षेत्र में प्रयास तथा त्रुटि का सिद्धांत दिया है, जिसे प्रयास एवं सुधार का सिद्धांत भी कहते हैं। जब कोई कार्य सीखता है, जब कोई व्यक्ति कार्य सीखता है तब उसके सामने विशेष स्थिति या उद्दीपक होता है जो उसे विशेष प्रकार की प्रतिक्रियाओं से संबंध स्थापित करने के लिए प्रेरित करता है, जिसे उद्दीपक प्रतिक्रिया बॉन्ड द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। इस बात को समझाने के लिए थार्नडाइक महोदय ने एक प्रयोग किया था। चलिए उस प्रयोग के बारे में पढ़ते हैं। थार्नडाइक का प्रयोग। थार्नडाइक एक पशु मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने बिल्ली, चूहे, मुर्गे आदि पर प्रयोग किया था और यह निष्कर्ष निकाला कि पशु पक्षी व बच्चे प्रयत्न व भूल द्वारा सीखते रहते हैं। अपने एक प्रयोग में उन्होंने एक भूखी बिल्ली को पिंजड़े में बंद कर दिया और पिंजड़े के बाहर भोज्य सामग्री रख दी। बिल्ली के लिए भोजन उद्दीपक था। उद्दीपक के कारण उसके अंदर से प्रतिक्रिया आरंभ हुई थी। बिल्ली ने बाहर निकल करके उस भोजन को प्राप्त करने के लिए बहुत प्रयास किया, बहुत प्रयत्न किया और पिंजड़े के चारों ओर घूम घूम करके बहुत पंजे मारे, लेकिन अचानक उस तार को भी वो खींच लिया जिससे पिंजड़े का दरवाज़ा खुलता था। वह बिल्ली उस पिंजड़े में रह करके भोजन को प्राप्त करने के लिए बहुत सारे प्रयास किए थे, बहुत प्रयत्न किए थे, लेकिन अचानक में उसका जो एक पैर था, एक तार उसमें लगा हुआ था, उस पर चला गया, जिससे वो दरवाज़ा खुल गया। थार्नडाइक महोदय ने फिर उस दरवाजे को बंद कर दिया। दोबारा फिर बंद करने पर बाहर आने के लिए पहले से कम समय बिल्ली को लगी। वह बहुत कम समय में सफलता प्राप्त कर ली। वह बहुत कम समय में उस पिंजड़े से बाहर आ गई। अब और यही प्रयोग तीसरे और चौथे बार भी थार्नडाइक महोदय ने किया तो वह बिल्ली बहुत कम समय में, बहुत कम प्रयासों में सफलता प्राप्त कर ली। और अंत में एक ऐसी परिस्थिति आई जब एक बार में ही दरवाज़ा खोल करके बिल्ली बाहर आने लगी। इस प्रकार धैर्य तथा परिश्रम के बाद, बार बार प्रयास करने के बाद वह बिल्ली बड़े आराम से उस पिंजड़े से बाहर आने लगी। इस प्रकार थार्नडाइक ने यह निष्कर्ष निकाला कि व्यक्ति बार बार प्रयास कर करके, त्रुटियों को कर करके बार बार अपने कार्य में सुधार लाता है। इसी तरह से मैकडूगल महोदय जो मनोवैज्ञानिक थे, उन्होंने भी कई प्रकार के प्रयोग किए और यह सिद्ध कर दिया कि पशु या मनुष्य जितनी बार प्रयत्न करता है उतनी ही उसकी भूल कम होती जाती है और वह अंत में सफल हो जाता है, क्योंकि बार बार प्रयत्न करने से सफलता मिल ही जाती है। आइए अब बात करते हैं कि प्रयास और त्रुटि के सिद्धांत का शिक्षा में क्या महत्व है। प्रयास और त्रुटि के सिद्धांत से सीखने से सीखने की क्रिया सरल हो जाती है। इस विधि से सीखने से सीखने की क्रिया सरल हो जाती है। यह सिद्धांत करके सीखने पर अधिक बल देता है, जो कि आधुनिक समय बहुत ही उपयोगी है। जो व्यक्ति उद्दीपक और प्रतिक्रिया में जितना अधिक संबंध स्थापित कर लेता है वह उतना ही अधिक बुद्धिमान होता है। यह सिद्धांत मंद बुद्धि बालकों के लिए बहुत उपयोगी है। इस सिद्धांत का प्रयोग करके बालक भाषा में शुद्ध उच्चारण करना सीख लेते हैं। इस विधि अनुभव से लाभ उठाने की क्षमता का विकास होता है। इस सिद्धांत से बालक के अंदर धैर्य व परिश्रम के गुणों का भी विकास होता है। इस सिद्धांत का प्रयोग करके गणित के कठिन से कठिन प्रश्नों को भी हल किया जा सकता है, कलाकृतियाँ बनाई जा सकती हैं। यानी कि इस सिद्धांत का अगर हम शिक्षा में प्रयोग करें तो हमें बहुत बड़ी सफलता मिल सकती है। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को लाइक भी कर दें। आपसे अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।